हेलो एवरिवन आज हम मुरमुरे की बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी रेसिपी बनाने वाले हैं इसको बनाने में ओबर ओल स्रिफ 10 मिनिटी लगेंगे मतलब आपको डिबे से मुरमुरा निकालने से लेके बनाने सिर्फ 10 मि refinance लगेंगे और आपसको 2 महिने तक रिस्टोर कर सकते हैं बहुत हीra ज़्यादा क्रिस्पी बहुत ही ज़्यादा अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए नोटिफिकेशन बटन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपको मेरे सारे निव वीडियो मिलते रहें वर्किंग मॉम्स के लिए इसी रेसिपी और बचोग घर पे कैसे पढ़ाना यह वीडियो बताती हूं मैं तो सरफ दो मिनिट तक रोस्ट करना है दो मिनिट रोस्ट करने के बाद आप देख सकते हो यह बहुत अच्छे से मतलब दबने लगा है इसका चूरा जैसे बनने लग क्यूत मैंने हिए दो में करन बचा यह जाह हूं यह यद रिव को यह बए तर दो चम बाद सकत तो मैंने हमघ। पानी आप चिमच पानी यहां तो चुमच पानी डूल दीयÐ ताकि जो है जरक जाया मतलब जल ना जाए तो यहां पर एक पराना है तो कालर सा है, यहां पुर्णा yang आहे सब्सक्रा को थोड़ा ने लिए Willi तो इसको इसको यहां बनने में में फैंड नहीं जादा नहीं लगता है और हम पाक को कैसे चेक करेंगे कि पाक हमारा जो है गुड की चासनी जो है तैयार हो गई है तो एक कटोरे में हम पानी ले लेते हैं और उसके बाद में हम थोड़ा सा चासनी को उसमें डालेंगे और उसकी गूली बनाएंगे अगर गूली गूली जो है कड़क हो रही है इतम पार लिया था एक मिनट के बाद तो गोली जो है मतलब थोड़ी से लूज है गीली टाइप की है तो इसलिए मतलब पाक चासनी जो है नहीं बनी है अब एक मिनट और इसको मैं कांटिनुसली चला रही हूं लो फ्लेम पे लो फ्लेम जरूर करना है दरवाइस गुड़ जल जा तो इसके बाद में डालना है मुरमुरा और जैसे ही इमिजेटल आपको गैस के फ्लेम को आफ करना है बहुत जरूरी है अदरवाइस जो है की चासनी बहुत जादा कड़क हो जाएगी तो एक कुछ चीजे हैं जो हमेशा याद ही रखनी है बनाते समय की चासनी ब्लकुर कर देंगे तो मैं ने एक मिस्टेक कर दी थी मतल बहु गए थी कि मैंने ब्लेट को प्रीज करना भूल गई थी टो ये आप लोगो को नहीं करना है छेकी प्लेट को गीरीज कर करे ह Михaak के पहले ही रख डेना है तो जब आगर जैसे मैं भूल गई थी थोड़ा सा कड़ाख हो गया था मेरा मिक्स्चर बट मैनेज हो गया था अगर आप से कभी ऐसा होता है कि मिक्स्चर बहुत कड़ाख हो जाता है जब तक हम प्लेट में लगा रहें तो आप दो मिनिट इसको स्लो फ्लेम स्लो गैस पे रख दीजे तो यह आराम से मैल्ट हो जाएगा फिर यह आप इसको जैसे चाहें वैसा सेप दे सकते हैं तो देखे आप मैंने यहां पे इसको मेल्ट कर लिया है और फटा-फट मैं इसमें ट्रांसफर कर दूंगी बूल सकते हो और आप इसी से ही लड्डू बना सकते हो तो देखिए स्रिफ एक मिल्डबाद यह मतलब ही इतना कडक रेसिपी तो एक मिल्डबाद यह बनके तयार हो गई है आप आपको इसे चाकू यह जब मस्ते निकालने के जो नहीं पड़ेगी अपने आप ही निकल जा करके रख लोंगे और बस यह बच्चों को घर में फैमिली को सबको बहुत पसंद आते हैं तो गाइस अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे हो तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बटन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपको मेरे सारी हें विडियो मिलते रहें मैं वरकिंग मों में लिए इसी रेसिपी और बच्चों को घर पर कैसे पढ़ाना इस वीडियो शेयर करते हैं क्योंकि मैं नी Hai बारद बताया मैं भी वर्क भूंब्डाय का टियो मैनेज कुरते हो गाइज मिलते हैं एक्स्ट वीडियो में टिक